नमस्कार दोस्तों, Envirocademy पे आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, इस वीडियो में भी कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस पे बात करेंगे जो आपके आने वाले सभी एग्ज़ाम में आपके लिए काफ़ी उपयोगी प्रूफ होंगे। हमारा पहला क्वेश्चन है सॉलिड वेस्ट से रिलेटेड। क्वेश्चन में कहा गया है कि आपका the waste component of waste categorised as trash consist of, और आपको जो है पांच ऑप्शन दिए गए हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो हैं आजकल काफ़ी पॉपुलर हैं। अगर हम म्युनिसिपल सॉलिड वेस्ट की बात करते हैं तो म्युनिसिपल सॉलिड वेस्ट को हम दो मुख्य मेजर कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक कैटेगरी होती है गार्बेज और दूसरी होती है रबिश। गार्बेज कैटेगरी जो होती है उसमें बेसिकली आपका फूड वेस्ट आता है, या आप वेट वेस्ट भी कह सकते हैं। बट बेसिकली अगर इसको बहुत ही अच्छे से हम डिफाइन करने की कोशिश करेंगे तो गार्बेज हमेशा फूड वेस्ट होता है। दूसरा आपका ड्राई वेस्ट है जिसको रबिश कहा जाता है, उसको हमने अगेन दो हिस्सों में, दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक है ट्रेस और दूसरा है आपका नॉन कंबस्टिबल पार्ट। जो ट्रेस मटेरियल है रबिश का, वो वो पार्ट है जिसमें अगर हम देखें तो आग लग सकती है, वो आग पकड़ सकता है। तो रबिश में जितने भी आपके ड्राई, आ, वेस्ट हैं वो सब आ जाएंगे। और रबिश को आगे फर्दर हमने जो डिवाइड किया ट्रेस और, आ, नॉन कंबस्टिबल पार्ट में, तो ट्रेस में रबिश का वो हिस्सा आएगा, वो पार्ट आएगा जिसमें आसानी से आग लग सकती है। तो अगर हम देखें इन सभी ऑप्शन में आपका पेपर, कार्डबोर्ड एंड आपका जो है वुड, ए एंड ई, ये दोनों ऑप्शन जो हैं सही हैं। एनिमल वेस्ट हो गया, ठीक है, ये नहीं आएगा। Industrial process waste and vegetable waste, B, C और डी, ये तो हमने जो है देख के ही सेग्रीगेट कर लेना है। ए एंड ई ये हमारे क्वेश्चन का सही आंसर है। तो option number A, A and E only इस क्वेश्चन का सही आंसर हुआ इस प्रकार से। अगला क्वेश्चन जो है आपका, आ, एनर्जी से रिलेटेड है। Small hydro power potential in India is estimated approximately as 20 gigawatt. इस प्रकार के क्वेश्चन भी आजकल काफ़ी पॉपुलर हैं। सोलर का कितना पोटेंशियल है, विंड का कितना पोटेंशियल है, स्मॉल हाइड्रो पावर का कितना पोटेंशियल है, वेस्ट टू एनर्जी का क्या पोटेंशियल है, इस प्रकार के क्वेश्चन जो हैं काफ़ी पॉपुलर, आ, हो चुके हैं। तो आप लोग सभी जितने भी आपके रिन्यूएबल सोर्सेज हैं उनका कितना पोटेंशियल है और इंडिया ने कितना टारगेट रखा है कि हम इस पर्टिकुलर, अ, सोर्स से इतना एनर्जी जनरेट करेंगे इस ईयर तक, वो सब आपने अच्छे से याद कर लेना चाहिए।
क्योंकि पेपर वन या पेपर टू में से दोनों में से एक पेपर में इस प्रकार का क्वेश्चन आपको लगातार देखने को मिल रहा है। The global environmental issue of ozone depletion is due to the emission of. देखिए ओजोन डिप्लीशन की अगर हम बात करें, ये एक ग्लोबल इशू है, काफ़ी हॉट टॉपिक है। ओजोन क्या है, कहाँ पे मौजूद होता है, क्यों मौजूद होता है, गुड ओजोन क्या है, बैड ओजोन क्या है, और जो आपका स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन है उसके साथ में क्या समस्या हो रही है और क्यों समस्या हो रही है, ये सब क्वेश्चन काफ़ी पॉपुलर हैं। तो आप सभी को पता है कि क्लोरोनेटेड हाइड्रोकार्बन्स जो हैं ये मेनली रिस्पॉन्सिबल हैं आपके ओजोन लेयर डिप्लीशन के लिए। बाकी जो ऑप्शन इन्होंने दिए हैं carbon dioxide, methane, sulphur dioxide, ये योगदान नहीं करते हैं, कंट्रीब्यूट नहीं करते हैं ओजोन लेयर के डिप्लीशन में। आ, पिछली बार भी हमने इस प्रकार का एक क्वेश्चन किया था। जैसे मैंने बताया कि इस प्रकार के क्वेश्चन काफ़ी पॉपुलर हैं और आ, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपको डाटा बहुत सटीकता से याद है तो आप इनको बिल्कुल सही कर सकते हैं। और केवल अगर हम देखें ओजोन ओजोन पे पिछले कई पेपर में आपको जो है अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, under sustainable development goal 12 sustainable consumption and production, one of the targets is to reduce the per capita food waste at the retail and consumer level is by one by two. तो आपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल्स जितने भी हैं, सबसे पहले सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, ये कॉन्सेप्ट कब आया, उसके पश्चात में सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कितने गोल्स हैं, उनको सीक्वेंस में याद करना है कि कौन सा गोल किसके बारे में बात करता है। यहाँ तक अगर आप करेंगे तो आप देखेंगे कि एक क्वेश्चन आप करने में जो है कैपेबल हो जाएँगे। उसके बाद में थोड़ा सा ये डिटेल में आप पूछ लेते हैं कि जो आपके सब टारगेट्स हैं आ, उन गोल्स के, जैसे कि इसमें जो है गोल नंबर 12 के अंदर जो सब टारगेट है आ, उसके बारे में क्वेश्चन आया है कि आ, जो आपके आ, इस गोल के अनुसार जो हमारा टारगेट है फूड वेस्ट को रिड्यूस करने का 2030 तक, वो वन बाई टू है। तो ये आपको एक इन्फॉर्मेशन मिल गई। तो ये आप अपने नोट्स में एडिशनल ऐड कर लेंगे और इस प्रकार से बहुत सारे क्वेश्चन जो है हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, भविष्य में भी डिस्कस करेंगे। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के टॉपिक के साथ साथ इन सभी क्वेश्चंस को आप जो है अपना ऐड करते रहें, तो आखिर तक आपके पास में इतना सफिशिएंट डाटा हो जाएगा कि एग्ज़ाम में जो पेपर होगा वो उसी के आसपास आपको देखने को मिलेगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर है वन बाई टू।
Free energy value is zero indicate state of equilibrium. जब हम इक्विलिब्रियम की बात करते हैं तो वहाँ पे एनर्जी जो है बेसिकली फ्री एनर्जी ज़ीरो हो जाती है। ये आप इस तरीके से समझ सकते हैं इसको कि इसमें आउटफ्लो एंड इनफ्लो जो है वो कम्प्लीटली स्टॉप हो जाता है। जो आपका सिस्टम है वो इक्विलिब्रियम पे होता है और यहाँ पे फ्री एनर्जी का जो वैल्यू होता है वो ज़ीरो होता है। तो बच्चों, हमें पूरी उम्मीद है ये लेक्चर सीरीज़ आपके लिए काफ़ी उपयोगी प्रूफ होगी आपके आने वाले सभी एग्ज़ाम में, जो भी इन्वायरमेंटल साइंस से रिलेटेड एग्ज़ाम है। आप लगातार सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए। हमारी बेस्ट विशेज़ आपके साथ में है। गॉड ब्लेस यू बच्चों।